हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सबका हमारे YouTube channel Shubh online classes में। आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक, इसका नाम है rules of debit and credit. Journal entry का रूल्स हमें पता होना चाहिए, क्योंकि कई बार हमारे एग्जाम्स में जर्नल एंट्री से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछ लेता है, या कई बार ऐसे भी क्वेश्चंस पूछ लेते हैं आपसे। पर्टिकुलर एक जर्नल एंट्री दी जाएगी और उसमें आपसे पूछा जाएगा यहाँ पे एसेट आपकी इंक्रीज़ हो रही है, डिक्रीज़ हो रही है, या एक्सपेंसेस इंक्रीज़ या डिक्रीज़ हो रहे हैं, लाइबिलिटी इंक्रीज़ डिक्रीज़ हो रही है, कैपिटल इंक्रीज डिक्रीज़ हो रही है, या रेवेन्यू यानी इनकम आपकी इंक्रीज़ हो रही है या डिक्रीज़ हो रही है। मैंने डबल एंट्री सिस्टम वाले जो मेरा वीडियो था उसमें मैंने डिस्कस किया था rules of debit and credit का, जो हमारा मॉडर्न, जो हमारा ट्रेडिशनल अप्रोच था, personal account, real account, nominal account, इसकी बात मैंने वहाँ पे की थी। और इस वाले पर्टिकुलर वीडियो में मैं आपके साथ अमेरिकन अप्रोच यानी मॉडर्न जो हमारा rules of debit and credit है उसकी बात करूँगा, और उसके, आ, उसकी ट्रिक से यानी उसके जो तरीके हैं उसके हिसाब से मैं आपको जर्नल एंट्री का कुछ अलग तरीका भी बताऊंगा। तो स्टार्ट करता हूँ वीडियो को। सबसे पहले आप जान लीजिए कि मॉडर्न अप्रोच में जो हमारी पर्सनल रियल नॉमिनल है उनको पांच पार्ट में डिवाइड किया गया है। वो पांच पार्ट है हमारे capital, liability, expenses, assets and revenue. इनको मैंने पांच पार्ट को नाम दिया है क्लियर। क्लियर मतलब होता है सी से कैपिटल, एल से लाइबिलिटी, ई से एक्सपेंसेस, ए से एसेट और आर से रेवेन्यू। अब यहाँ पे समझिए कि कौन सा डेबिट होगा, कौन सा क्रेडिट होगा, कौन सी कंडीशंस में। तो यहाँ पे देखिए कैपिटल और लाइबिलिटी जब भी इंक्रीज़ होंगे तो क्रेडिट होंगे और जब भी डिक्रीज़ होंगे तो डेबिट हो जाएंगे। एक्सपेंसेस और एसेट्स जब भी इंक्रीज़ होंगे तो डेबिट होंगे और जब भी डिक्रीज़ होंगे तो क्रेडिट हो जाएंगे। इसके अलावा जो रेवेन्यू होता है, रेवेन्यू से इनकम जब हमारी जनरेट होगी तो क्रेडिट होगी, और जब एक, आ, हो जाएगा हमारा डिक्रीज़ होगा तो डेबिट हो जाएगा। तो ये रूल्स है डेबिट एंड क्रेडिट करने का सबसे आसान सा तरीका है ये। अगर आप इसको ग्रुप में बांटना चाहें तो ग्रुप में आप कर सकते हैं। कैपिटल, लाइबिलिटी और रेवेन्यू ये एक ही नेचर के होते हैं, ये जब भी इंक्रीज़ करते हैं तो क्रेडिट होते हैं और जब भी डिक्रीज़ करते हैं तो डेबिट होते हैं। दूसरा ग्रुप आप बना सकते हैं एक्सपेंसेज और एसेट्स का, ये जब भी इंक्रीज़ होंगे तो डेबिट होंगे और जब भी डिक्रीज़ होंगे तो क्रेडिट हो जाएंगे। तो ये बहुत ही आसान सा तरीका है, आप इस, इस तरीके से बहुत ही आसानी के साथ में जनरल एंट्री आसानी से कर सकते हैं या किसी को भी सिखा सकते हैं। अब मैं कुछ एग्जांपल से आपको और भी ज़्यादा क्लियर कर देता हूँ। यहाँ पे सपोज करिए बिजनेस स्टार्ट हुआ है with cash rupees one lakh, एक लाख रुपए से बिजनेस स्टार्ट हुआ है। तो यहाँ बिजनेस में क्या हो रहा है, कैश आ रही है और दूसरी तरफ कैपिटल आ रही है। अब बिजनेस के लिए कैश क्या है, कैश एसेट्स है, और एसेट्स जब भी इंक्रीज़ करती है तो डेबिट में आती है और कैपिटल जब भी इंक्रीज़ करती है तो क्रेडिट में आती है। तो जनरल एंट्री हो जाएगी cash account debit to capital account. दूसरी एंट्री है purchase goods on credit rupees fifty thousand from Ram. हमने पचास हज़ार रुपये का गुड्स खरीदा है, किससे खरीदा है, राम से खरीदा है। यहाँ पे देखिए स्टॉक हमारे पास आया है यानी एसेट्स आपकी इंक्रीज हुई है तो इसलिए डेबिट हो गई है। और हमने कहाँ से ख़रीदा है? राम से ख़रीदा है, तो लाइबिलिटी भी क्रिएट हुई है और लाइबिलिटी जब भी इंक्रीज होगी तो कहाँ जाएगी? क्रेडिट में जाएगी। तो इसलिए राम हमारे लिए क्रेडिटर्स हैं और ये हमारी बिजनेस की लाइबिलिटी है, तो इसलिए ये क्रेडिट हो जाएगी। और ये हमारी परचेजेस क्या है? एसेट है और ये इंक्रीज हुई है इसलिए ये डेबिट हो गई है। रेंट पेड थर्ड हमारा पॉइंट है, और रेंट पेड हमारे लिए बिजनेस के लिए क्या है? रेंट हमारे लिए एक्सपेंसेज है और जब भी एक्सपेंसेस इंक्रीज होते हैं तो डेबिट होता है और एसेट्स यानी कैश हमारी करंट एसेट है, कैश हमारा डिक्रीज होगा तो क्रेडिट में आ जाएगा। तो एक तरफ यहाँ पे एक्सपेंसेस आपके इंक्रीज हो रहे हैं और दूसरी तरफ आपकी कैश जो है वो कम हो रही है, यानी एसेट्स कम हो रही है। तो इंक्रीज हुआ इसलिए डेबिट और डिक्रीज हुआ एसेट इसलिए क्रेडिट। फोर्थ पॉइंट है bought machinery for rupees three lakh rupees. हमने तीन लाख रुपए में मशीनरी परचेज की है। मशीनरी क्या है बिजनेस के लिए? मशीनरी बिजनेस की एसेट है जो इंक्रीज हो रही है और दूसरी एसेट जो कि करंट एसेट है आपका कैश अकाउंट, ये आपका कम हो रहा है। मशीनरी हमेशा फिक्स एसेट्स होती है तो ये जो है आपका डेबिट हो जाएगा टू कैश अकाउंट। एक तरफ एसेट आपका इंक्रीज हो रहा है, दूसरी तरफ एसेट आपका कम हो रहा है, तो यहाँ पे ये रूल फॉलो होता है। लास्ट एग्जाम्पल है आज का, वो है इंटरेस्ट रिसीव्ड। देखिए जब भी इंटरेस्ट रिसीव्ड होगा तो रेवेन्यू जनरेट होगी और रेवेन्यू जनरेट होती है तो क्या होती है? क्रेडिट होती है। जब भी रेवेन्यू इंक्रीज होगा तो क्रेडिट में होगा और कैश हमारा बढ़ जाएगा, तो cash account debit to interest received account. ये था rules of debit and credit के कुछ अच्छे एग्जाम्पल्स। उम्मीद है आपको जर्नल एंट्री जरूर क्लियर हो गई होगी और आने वाले UP TGT और पीजीटी एग्जाम में ये आपकी काफ़ी मदद करने वाले हैं। इसी आशा के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.